Welcome back again. आज हम करेंगे exercise one point two का जो सिक्स्थ क्वेश्चन है, उसमें जो उन्होंने बोला हुआ है कि explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen is a composite number. इसके साथ एक और पार्ट भी है, मैं फर्स्ट पार्ट आपको इसमें बता रहा हूँ कि कैसे होगा, सेकंड का भी सेम ही मेथड होगा। तो सबसे पहले देखो हमारे पास जो नंबर अवेलेबल है वो है seven into eleven into thirteen plus में अगेन थर्टीन। तो ये सारे क्योंकि प्रोडक्ट में ये एक ही नंबर है और ये अलग एक नंबर है, विचकार में प्लस का साइन है, तो मीन्स हमने देखना है कॉमन कुछ निकल सकता है कि नहीं। तो इनमें दोनों में दोनों जो नंबर्स हैं उनमें थर्टीन हमारा कॉमन आ रहा है, तो थर्टीन हमने कॉमन निकाल दिया और अभी ब्रैकेट में हमारे पास एक सेवन बच गया और एक इलेवन बच गया पहले नंबर में से। और दूसरा नंबर तो क्योंकि सारे का सारा बाहर कॉमन आ गया तो वहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा। तो उसके बाद आपने ब्रैकेट के अंदर जो है ये सेवन इंटू इलेवन ये सेवेंटी सेवन बन गया, प्लस में वन और thirteen again as it is, और ये हो गया हमारा सेवेंटी एट। तो अभी जो ब्रैकेट में जो भी नंबर आपके पास बनेगा, अगर आप उसकी प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो तो ज़रूर कर देनी है। अगर नहीं भी कर सकते ना, मान लो कई बार आपको लगे कि इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन थोड़ी टफ है, थोड़ा टाइम लगेगा, तो फिर आप उसके साथ आगे वन वन डाल सकते हो, one multiply thirteen into seventy eight. तो अभी इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन तो हो रही है ईजिली, तो टू पे पहले जाएगा, फिर थ्री पे जाएगा, फिर दोबारा वो थर्टीन पे जाएगा। तो अभी देखो इसकी जो प्राइम फैक्टराइजेशन है तो उसमें जी मीन सारा जो नंबर है उसमें जब हमने इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन की तो उसमें कितने पार्ट्स, कितने नंबर्स आ गए, उसमें चार नंबर्स आ गए। और अगर वन को भी हम लगा दें साथ में, हालांकि वो प्राइम नहीं होता तो प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं रहेगी, फैक्टर्स हो जाएंगे, तो इसके पांच फैक्टर्स हो गए। तो जो भी नंबर जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं वो कंपोजिट नंबर होता है हमेशा, क्योंकि जो एग्जैक्टली दो फैक्टर्स वाला नंबर होता है वो होता है प्राइम नंबर, और जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स हो जाते हैं वो हो जाता है कंपोजिट नंबर। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, as it has as it has more than two factors, therefore it is a composite number. क्योंकि इसके दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए तो इसलिए ये कंपोजिट नंबर हो गए। तो उसका जो सेकंड पार्ट है जिसमें उन्होंने seven into six into five into four ऐसे करके वन तक आ रहे हैं, प्लस में फाइव है, उसमें आप फाइव कॉमन निकाल के बाद में ऐसे ही अंदर मल्टीप्लिकेशन एडिशन करके एक नंबर बनेगा। आप साथ में अगर वो आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगे उसकी फैक्टराइजेशन करना तो साथ में आप आगे जैसे मैंने पहले बताया वन लिख सकते हो। जैसे इसको आप क्या क्या लिख सकते थे, इसको आप ऐसे भी लिख सकते थे कि one into thirteen into seventy eight, तब भी इसके तीन फैक्टर्स तो हो ही गए, दो से ज़्यादा फैक्टर्स हो गए, तो ऐसे भी आप छोड़ सकते थे, तो तब भी आपकी यही रीज़न बनना था, as it has more than two factors therefore it is a composite number. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thanks for watching the video.